एक लड़का एक प्लेटफॉर्म पर खड़ा है जो अपने धूरी पर फ्रीली घूम सकता है लड़के के हाथ में खुला हुआ चाता है प्लेटफॉर्म और चाता दोनों की धूरी एक ही है प्लेटफॉर्म और लड़का दोनों को एक साथ ले तो उनका मुमेंट ओफ इनर्चिया 3 x 10 to the power minus 3 केजी मीटर स्क्वार है चाता का मुमेंट ओफ इनर्चिया 2 x 10 to the power minus 3 केजी मीटर स्क्वार है अगर लड़का चाता को अपने रिस्पेक्ट में 2 revolucion per second की गती से गुमाता है तो प्लेटफॉर्म किस गती से गुमेगा चाता के moment of inertia को I1 और platform प्लेटफॉर्म प्लस लड़का system के moment of inertia को I2 मान लेते है जब लर्का चाता को घुमाना शुरू करता है तो वो चाता को ऊपर की तरफ कुछ एंगलोर मोमेंटम देता है अगर आपको एंगलोर मोमेंटम की दिसा को समझने में परिशानी होती है तो आप हमारा एंगलोर मोमेंटम वाला वीडियो जरूर देखिए वीडियो का लिंक आपके स्क्रीन पर है पर चुकि सिस्टम पर बाहर से कोई टॉक नहीं लग रहा इसका अंग्लोर मोमेंटम नहीं बदल सकता है इसलिए प्लैटफॉर्म प्लस लड़का सिस्टम को उल्टी दिसा में बराबर अंग्लोर मोमेंटम मिलेगा अगर हम चाता और प्लैटफॉर्म प्लस बॉई सिस्टम के बाद के अंग्लोर स्पीड को करमसह उमेगा वन और उमेगा टू माल ले तो चाता का अंग्लोर मोमेंटम उपर की तरफ आई वन उमेगा वन होगा और platform प्लस लर्का सिस्टम का angular momentum नीचे की तरफ i2 omega 2 होगा चुकि दोनों को बराबर angular momentum मिलना है इसलिए i1 omega 1 और i2 omega 2 बराबर होगा लर्का और छाता दोनों एक दूसरे से उल्टी दिसा में घूम रहे हैं इसलिए लर्का के respect में छाता की गती omega 1 प्लस omega 2 होगा जो question के उनुसार 2 revolution per second के बराबर है इसलिए omega 1 2 माइनस omega 2 के बराबर होगा omega 1 का value equation 1 में रखने पर हमें i2 omega 2 बराबर i1 into 2 माइनस omega 2 मिलता है जिसे हम i2 omega 2 प्लस i1 omega 2 बराबर 2 into i1 लिख सकते हैं इससे हमें omega 2 का value 2 into i1 by i1 प्लस i2 मिलता है i1 और i2 का value रखने पर omega 2 का value 2 into 2 into 10 to the power minus 3 बटा 2 into 10 to the power minus 3 प्लस 3 into 10 to the power minus 3 मिलता है सिंप्लिफाई करने पर omega 2 का value 0.8 revolution प्रतिसेकेंड मिलता है यही हमारा एंसर है अच्छी बार माँ बुक से किसी भी question के solution का request करने के लिए comments में question number और chapter number पोस्ट करें इस वीडियो को like और share करें इस chapter के बांकी questions के solution के लिए स्क्रीन पर दिये हुए playlist को देखें नए updates के लिए हमें facebook पर like करें twitter पर follow करें और इस channel को subscribe करें धन्यवाद धन्यवाद